देखे नारे देने में जूट बोलने में बीजे पी का कोई सानी नहीं है भारते जंता पार्टी का काम ही यह है कि केवन नारे दो और जूट बोलो जहां तक आपने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात केई मैं बार बार इस आपके चैनल के माध्यम से कह चुगा हूँ कि केवन नारा है बेटियां बेज़त हो रही हैं उनके साथ बलातकार हो रहे हैं और अगर आप नेशनल क्राइम ब्यूरो का सारे रिकॉर्ड उठाके देख लें तो उससे आपको पता रग जाएगी कि भारतिय जंता पार्टी के शाशनकाल में 2014 के बाद लगातार क्राइम का ग्राब बढ़ा है और महिलाओं के प्रती अपराद लगातार बढ़े हैं केवल यही छेतर नहीं हैं जहां तक महिलाओं को रोजगार देने वाली बात है अधिकार देने वाली बात है वहां भी भारतिय जंता पार्टी पूरी तरह से असफल है और केवल जूटे नारे दे रही है आपने देखा होगा आप हमारे साथ कई बार रहे हैं जो आंगनवाडी हैं आंगनवाडी के विश्य में लड़ाई लंबी लड़ाई चल लए है लाखों की संख्या में पूरे देश में लगबा 25 लाख आंगनवाडी है आज सक उनको या कहीं 5000 इतने मिलने हैं तो वहाँ भी और इसके लाबा और जितने भी फ्रंट हैं वहाँ हर जिगे फेल है अगर ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं तो पार्लेमेंट में 33 प्रितिशत महिलाओं का आरक्षन बिल आज भी पढ़ा है क्यों पास नहीं कर सरकार है और जूट बोलने वाली बेइमान निकम्मी नकारा सरकार है सर एक नारा फिर इनका स्टाट हो गया है कि राम लला आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे लेकिन तारिक नहीं बताएंगे देखें मैं इससे पहले एक बात अभी आपको कहना चाह रहा हूं जो आपने कह अभी पहले सवाल में कि सब लोग सहमे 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 नहीं है यह बवंडर आने से पहले तूफान आने से पहले की शांती है खामोशी है और अगर इनमें जराबी समझे तो नहीं समझ जाना चाहिए कि वो तूफान उठेगा जो 2019 में इन्हों उड़ा के फैंक देगा पूरी त यह बेइमान मकार लोग हैं सिदे के सिदे अगर यह मंदर बनाने को होते तो आज की तारीक में राष्टपती इनका पृधान मंतरी इनका चीफ जसित इनका सुप्रिम कोट इनकी लोकसभा इनकी राजय सबा इनकी राजय में उत्तर प्रिदेश राजय में सरकार इनकी मु मंदिर नहीं बनाना बल्कि यह मंदिर का मुद्धां जिन्दा रखना है ताकि यह सत्ता के लिए बार-बार उसका इस्तिमाल कर सकें tagar ये मांदार होते तो अनुशे 370 सम्विधान का खत्म क्या इन्हों नहीं जिसे धारा 370 बोलते हैं धारा नहीं है सम्विधान की कोई भी अगर जो वेवस्ता है उसको अनुचेत कहते हैं धारा नहीं बोलते हैं फिर भी गलत बोलने हैं उसके बाब जुद भी तो अनुचेत 370 खतम नहीं किया इन्होंने मंदिर नहीं बनाये इन्होंने किया क्या है दो करोर लोगों को रोजगार परवर प्रतिवर्ष देने का वादा किया पंदरे पंदरे लाख रुपे लोगों के खाते में आ जाए वो वादा किया इन्होंने जो विजदेशों का काला धन वो वापिस आ जाए वो वादा किया इसके अलाबा 625 नाम इनके पास आगे सुप्रिम कोट कहती रही वो सुप्रिम कोट को नहीं बताई इन्होंने कौन से वादा पूरा किया युवाओं को बेरोजगार कर दिया नोट बंदी लागू करने के बाद में 4 करोर से जादे लोग बेघर होगे बेरोजगार होगे और जिर्स बात के लिए नोट बंदी करी थी उसमें से एक भी ना तो आतंकवाद खतम हुआ ना भ्रहस्टाचार खतम हुआ ना काला धन आया और ना ही जाली नोट बंने बंद हुए तो हुआ क्या है पुरा ये बेइमान जूटी मकार सरकार है लेकिस सर आप कहने कोई बादे पूरे ने हुए मोधी जी ने ये कहा था कि हम पूरे इंडिया को कैसलेस कर देंगे तो आप यyou आपने देखा ना कुछ बेंक कैसलेस कर दी न सर इसे इस को इनका कैसलेस का मतलब ये है कि कैसे मच्छोड़ो बैंकों में तो ये नीरम मोधी ये ललित मोधी ये माल्या ये माल्या ये कैसलेस कह भाग रहा रहे हैं तो यह cashless हो गया नहीं हो गया इसमें cash ही नहीं रहेगा अपने आप cashless हो गया यह सरकार है यह cashless हुआ वाली सरकार नहीं है कि आपको कहीं भी जाए तो cash लेके चलना नहीं पड़ेगा आपको credit card से जो बागी और card है उनसे ATM card से उनसे काम चल जाएगा नहीं वो नहीं है यह cashless इसका मतलब है इस देश में कैसी मत छोड़ो यह है इनका काम सरी आप नहीं लगता कि आप लोगों की भी कहीं कहीं कमी रही हो जब बाबा साब ने बड़े दुख पीडा से बोलाता कि जिस समाज के अंदर 20 हमारे बकील होंगे 20 डॉक्टर होंगे 20 इंजीनियर होंगे तो हमा समाज को कोई पिच्छान वाला नहीं और हमारे समाज आगे बढ़ेगा ने मैं आपकी बास से सेमत हूँ इसे मैं इस तरह से कहूंगा कि जो आप कह रहे हैं वो अपनी जगह सही है क्योंकि समाज भी गुमरहा है समाज भी सही बात कहने को तैयार नहीं है अगर कोई सही जो पुलिस ने बरवरता का नंगा नाच कर रखा है और तंडब मचा रखा है बेहन बेटियों की इज़त आबरू से खेलने हैं निर्दोश लोगों को घसीट का लाते हैं थाने में बंद करते हैं पिटाई करते हैं और उसके बाद जूटी एफ़ायर करके जेलों में बंद क तो यह सब कुछ नहीं होता तो मैं आपके बाद से यहां सहमत हूं लेकिन फिर भी जो लोग समाज की आवाज उठा रहे हैं काम कर रहे हैं वो अपना काम कर रहे हैं और मैं मानता हूं कि समाज को अगर सुरक्षित रहना है तो अच्छे और सच्चे लोगों का साथ देना तो यह जई देना बाद